हाई मैं निलेश कुमार सिंग आपका हमारे चैनल सिविल सर्विसर्वित निलेश पर स्वागत करता हूं और इससे पहले कि हम आगे बढ़े जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजे ताकि हमें भी बूस्ट मिले कि हमें भी समझ बता चला है कि आप लोगों को यह वीडियो अ चाहता हूं एक राजा हुआ कलता था उसका बहुत ही खुबसूरत सा राज्य था छोटा सा राज्य था लेकिन वहां पर बहुत ज्यादा खुसाली थी एक दिन ऐसा आया कि उनको अपने गुप्चरों से पता चला कि इस राज्य पर अटैक होने वाला है अब ऐसे में सेना थी बहुत बड़े राज्य की सेना थी तो इसके चलते क्या हुआ कि उसके जूएक गुप्तचर ने एक जो मंतरी था उसने ऐसा बोला कि सर हमाएं पास एक option तो हैं तो राजा ने पूछा क्या है option हैं बोला कि आपको अजीब लगेगा लेकिन इससे पहले कि वह हम पर लोग सिंस अभी प्रिपेरड नहीं होगे तो आपके पास एक लिस्क मौका तो होगा आपका टैक इतना धासू हो जाए इतना स्ट्रॉंग हो जाए कि आप उनको उपर जीट जाए एक चांस बनता है कि साइधा गर्णी निया सौ में एक चांस जरूर बनेगा कि आपके जीतने का तो राजा को इसकी बात अच्छी लगी उस मंत्री की बात और उसने बुला ठीक ह तो उसने अपनी सेना को जल्दी से तयार किया दो दिन बाद वो लोग कूच कर गए और जिस आइलेंड पे वो राज बसा वहा था वहां पर अपनी सेना के साथ इंटर कर गया रात के टाइम पे और एक ही पुल जो से में लैंड से अटैच करता था उस पुल पे उसने आग लगवा दी और फिर अपने लोगों से बोला अपने सैनिकों से बोला कि अब तुम्हारे पास कोई आप्सन नहीं है तो मैं पास वापस जाने का भी रास्ता नहीं है या तो तुम लड़के इस राज्य के उपर चड़ाई करके जीत सकते हो या तो तुम मरने के लिए तैया इस उन्होंने अटेक किया और उसके चलते इतनी बहादूरी से लड़े कि एक एक वेक्ती ने 100-100 लोगों के उपर जीत हासिल की और इसके चलते वो जो लाजा जिसकी छोटी सी सेना थी वो उस बड़े राजय के उपर भी वो जीत गया क्या बताना चाता हूँ मैं आपको इस कहानी के माध्यम से मैं आपको ये बताना चाता हूँ कि वो राजा इसले जीता क्योंकि उसने सैनेकों के पास कोई विकल्प नहीं छोड़ा था कोई विकल्प नहीं छोड़ा था जीत के लावा इसी तरी इससे अपनी जिंदगी में अ आपके खतम हो जाएंगे तो क्या करोगे क्या आज भी आप वैसे ही तैयारी करोगे जिस तरीके से आपको तैयारी करनी चाहिए थी या फिर आप वैसे तैयरी करोगे जैसे आप अभी किये जा रहे हो आप definitely वैसे तैयरी करोगे कि आपके पास कोई option नहीं है तो जब आपको पता होता ना कि आपके पास कोई option नहीं है तो आप जी जान लगा देते हो फिर आप वो नहीं करते हो कि पार्क में जाके उसको पढ़ा रहे हैं खुद का तो सेलेक्शन अभी तक हुआ नहीं लेकिन मैं बहुत साइब बच्चों को देखता हूँ जो कितना सारा टाइम खराब करते जा रहे हैं क्या करते हैं माबाप ने भेजा एक पढ़ने के लिए राजिंदा प्लेस में पार्क है सिंधी पार्क तो वहां पर जाते हैं बहुत साइब बच्चे ऐसा क्या करते बहीं बैटके पढ़ा रहे हैं मैडम जी को पढ़ाा रहे हैं अर भी खुद का सेलेक्शन तो ले लो रादभर तयारी करेंगे उसको पढ़ाने यह नीए नी दयायो दिक्कत करने ना कोई नहीं यह लेकिन पहले खुद का सेलेक्शन तो लें मेरे भाई क्योंकि आप आपके पास अभी भी दिमाग में है कि अगर इस बार सेलेक्शन निवा तो अगले आटेम्ट देंगे इस बार सेलेक्शन निवा तो अगला अटेम्ट कब तक यह सीरीज चलती रहेगी यह पंच वरसी योजना बनाने तो नहीं आये थे कोशिस्त करने के तो इसलिए थे ना कि पहले अटेम्ट में फोर दूंगा अपने मकसद को इसलिए मत भूलिए याद रखिए एक लेकर चली की नहीं मेरा यह आख्री अटेम्ट होगा पहला और आख्री अटेम्ट होगा या फिद जो अगर दूसरा है तो दूसरा और कोई रोकना पए तो इसी के साथ आगे बढ़ते हैं हम अपनी क्लास में जो की है रिमेंडल थियूरम डिविजिबिल्टी एंड रिमेंडल थियूरम और इस क्लास के बारे में आपको देखे ज्यादा तर चीजे तो मैं कॉंसेट बदा चुका हूं कुछ चीजें एक दो चीजें जो रह गहीं थी वह मैं आप से डिसकस कर लेता हूं ब्लैक वाला ले लेते हैं चलिए तो देखे एक रूल है देर इस वन रूल बाई डिविजिबिल्टी बाई प्राइम नंबर यह रूल यह कहता है इस रूल का मतलब यह है एनी सिंगल डिजिट नंबर नोट कर लिजेगा एनी सिंगल डिजिट नंबर कोई एक सिंगल डिजित नंबर रिटन पी-1 ताम्स अनी सिंगल डिजिट नंबर रिटन पी-1 ताम्स इस दिविजिबिल भाई P is divisible by P where P is a prime number and P is greater than 5. मतलब आपसे यह कहता है कि कोई भी single digit number P minus 1 times आप लिखेंगे तो यह P से divisible होगा अगर P की value 5 से बढ़ी है और P एक prime number है मतलब समझाता हूँ आपको इसका सीधा सा मतलब यह है कि suppose हमारे पास एक prime number है let's say 17 ठीक है हमारे पास एक prime number है let's say 17 थोड़ा सा बड़ा लिख देता हूँ हमारे पास एक prime number है let's say 17 मेरे को यह करा कोई भी single digit number written P minus 1 times यानि कि कोई single digit मैं ले लेता हूँ suppose 1 मैंने 1 ले लिया और मैं क्या करूंगा इसको P minus 1 times लिखूंगा यानि कि मैं 1 1 1 1 1 कितनी बार 16 times मैं 1 को 16 times लिखूंगा so it will be divisible by 17 वन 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 आप 16 बार टाइम लिखेंगे तो यह 17 से divisible होगा यही तो कर रहा है any single digit number any single digit number written P minus 1 times क्योंकि यह P है P minus 1 times P minus 1 times मतलब 16 बार लिखेंगे तो it will be divisible by 17 मतलब यहां पर मैं चाहिए बन लिख्यूंग चाहिए मैं लिखो 2 कर ट्लों ट्लों 16 हाई मैं 3 3 3 3 3 16 16 टाइम्स लिख दूँ चाहे मैं 4 4 4 4 16 टाइम्स लिख दूँ तो अगर मैं 16 बार रिपीट करूंगा तो यह डिवीजिबल हो गाई होगा एक छोटे नंबर से चीज को समझते हैं मेरा मैं आपसे क्या कह रहा था कोई भी सिंगल डिजिट नंबर पी मैनस वन टाइम्स लिखेंगे और पी की वैल्यू पाथ से ज्यादा होनी चाहिए तो सपोज वी हैव प्राइम नंबर इसको चेक भी कर लेते हैं हमारे पास एक प्राइम नंबर है पी इकोल टू 7 तो मैं यह कहना चाहता हूं कि अगर मैं पी मैनस वन टाइम्स कोई सिंग 4444 लिखूं चाहे 5555 555 लिखूं चाहे मैं 88888 लिखूं चाहे मैं 11111 लिखूं यह डिवीजिबल होगा पी इकोल टू 7 मतलब साथ से यह सारे नंबर्स डिवीजिबल होंगे आईए चेक कलते हैं वन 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 7 वंजा 7 4175 जा 35 6176 जा 42 यह 5 है ओके शेवन 6 जा 42 जा 49 जा 56 56 हो गया फिर आया 51 75 जा 35 77 जा 49 आया 2 और यह बचा लास्ट मेंवन 7 जा 21 हो गया डिवाइड छे बार लिखा डिवाइड हो गया अब आप बोलो के सरी यह तो बही चलो यह हो गया लेकिन बही कौन सा आपको लग रहा है बला एक मालो यह तो even दिख रहा है यह तो नहीं होगा चलो इसको भी चेक करते हैं छोड़ेंगा नहीं 4 4 4 4 4 4 4 ठीक है सामने है साथ से अपन को डिवाइड करना है 7 6 जा 42 ठीक यह क्या होगा 7 7 जा 42 24 7 3 जा 21 34 7 6 जा 28 28 64 7 9 जा 63 14 7 2 जा 14 कट गया यह चीज़े कहती है यह बहुत इंपोर्टन चीज़ है क्योंकि सपोर्ज कभी एक ऐसा कुश्चन आता है इन फैक्ट यूपेसी में भी आ रखा है वह मैं आपसे जब कुश्चन डिसकस करूंगा तो मैं आपसे डिसकस करूंगा सपोर्ज एक कुश्चन दिया हुए 7 7 7 7 7 dot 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 और यह दिया है आपके पास लेट से 99 टाइम्स दिया है और यह 11 से डिवाइड करना है यह आपके पास दिया है 99 टाइम्स और यह आपको 11 से डिवाइड करना है तो देखो सीधा सा है कि अगर यह 99 टाइम्स अब यहां पे तो simple आप एक चीज यह देख लो यह बही आपसे चेक करना है कि यह डिविजिबल है के नहीं और यहां पर रिमेंडर क्या हा रहा है आप इसको बार लगाओ सोचो मैं आपको इस पर डिस्कस करता हूँ कुछ दिमाग में आ रहा है अब समझना देखो मैं आपसे कहा रहा था यह प्राइम नंबर है मैं आपसे कहा था यह प्राइम नंबर है यानि की जो 7 है यह 10 बार जब होगा 10 टाइम जैसे ही रिपीट होगा यह 11 से डिविजिबल हो जायगा टिक, यानि कि 7 starting at 10 times, ओलड़ी वो आपका ग्यारस individual हो रहा होगा, अगला 10 भार भी और डिवाइड जो होगा वो डिवाइड हो रहा होगा, यानि कि 7, यानि कि 11th place से लेके, 11th place से लेके 20th place तक, ये डिवाइड हो रहा होगा, से कеры कि को पत्यां इधर से डिवाइड करना और जो आपका बड़ा वाला सांट होता इसकी प्लेस व्यल्यू जाता हूत आप इसकी असनिया करते है तो हम इधर से दिवाइड करना सुरह करते हैं तो इधर से मैं जब भी दस संख्या बढ़ूंगा 10 times में बढ़ूंगा तो मैं पाऊंगा कि यह 11 से divisible हो रहा है क्योंकि मेरा theorem में से यही कह रहा था और हर 10 बार every 10 times जैसे ही यह repeat हो रहा होगा every 10 times जैसे ही ये repeat हो रहा कर ये divisible हो रहा होगा और यहाँ पर दिया यह 99 बार तो यानि कि 90 times तक 90 times तक ये इसको divide कर रहा होगा और मेरे पास फिर last में क्या बचेगा 9, 9, 9, 9, 9, 9, 9, 9, 9, 9 यही बचेगा छोटा हो गया divide करके देखेंगे 11 से तो देखो यह भी पता है यह 11 से कट रहा है 11 से कट रहा है 11 से कट रहा है क्योंकि आप यहां करोगे 119099 फिर 10 रिखोगे 119099 यह करते चले जाओ तो आप देखोगे कटता चला जाएक लास्ट में यह 9 बचेगा और आप बोल दोगे reminder 9 होगा यहां पर और दो इस तरीके के कुर्सन में आपको यहां पे सीधे पता है कि यहां पे दो बार में ही डिवाइड होता चला जा रहा है तो आप ऐसे भी कर सकते हो कि 77 77 77 तो वह हम भई 49 टाइम्स करेंगे तो 98 टाइम तक वह तो 11 से कटता चला जा रहा है लास्ट में बचे करनो वही रिम आप अब अब मेरे को दिवाइड करना 19 से क्योंकि नंबर रिपीट हो रहा है तो यह प्रॉपर्टी बारबार लगेगी तो इसलिए आपको यह इसका कॉंसेट बहुत अच्छे से क्लियर होना चाहिए तो आप एक चीज देखो यह है एक प्राइम नंबर और यहां पर यह रिपीट होता चला जा रहा है ठीक है अब मेरे को पता है कि हर जैसे ही 18 टाइम्स रिपीट होगा जब भी 18 बार आएगा 18 बार तीन लिखा जाएगा यह डिवाइड हो जाएगा 19 से तो यानि कि मैं इसको लिख सकता हूँ 3 लिखता चला जाओंगा कितनी बार 380 टाइम्स 19 टू जा 38 एंड उसके बाद 3 3 यह बच जाएगा तीन को मैं 380 बार लिखूंगा और उसके बाद 2 3 क्योंकि 82 है न तो मैंने इससे क्या क्या इससे डिवाइड करके देखा कितनी जितनी बार तो कितनी बार वो नंबर डिवाइड हो पा रहा है तो 3 380 टाइम्स उसके बाद मेरे पास 2 बचा 2 3 बच गया ठीक डिवाइड़ है यह बाद मेरे को पता है कि हर 18 बार वह कटता चला जारा था तो यह पूरा जो डिमेंडल देगा मेरे को यह तो जीरो दे रहा है तो इधर वाला तो पूरा कट गया बचेगा मेरे पास लास्ट में 33 और 33 से मेरे को 19 डिवाइड करूंगा तो रिमेंडर क्या आएगा 14 आ या फिर में से पूछ दिया कि भी डिविजबिल्टी है कि नहीं है तो भी आप बता दोगे ठीक है यह है अब यह अब यह 381 टाइम्स होता तो सिंपल होता कि एक बार तीन था तो आपका रिमंडल तीन आ जाता ठीक तो इस टाइप के question में बिल्कुल confuse ना हूं अगले पर आते हैं एक चीज एक बड़ा प्यारा concept है sum of factors and the number of factors sum of कभी भी पूछा जा सकता है sum of factors and number of factors इसका मतलब यह होता है suppose देखो पहली चीज जैसे 6 है मेरे पास एक सवाल आया कि इसके sum of factors क्या है number of factors क्या है मुझे इसका जवाब निकालना है तो मेरे को पता है 6 के जो factors होते हैं वो क्या है 1, 2, 3, 6 तो मैं क्या बोल सकता हूँ कि sum of factors the sum of factors is equal to 1 plus 2 plus 3 plus 6 which is equal to 12 ठीक है and the number of factors number of factors is equal to 4 1, 2, 3, 4 यहां तक कोई समस्या नहीं है लेकिन यह चीज तब सही लगेगी जब आपका जो यह number है जब आपका जो यह number है यह छोटा number है लेकिन अगर number बड़ा हो जाए let's say number हो गया n equal to 240 उससे पहले मैं आपको एक चीज बताता हूँ आईए पहले यहां पर चेक कर लेते हैं मैं आपसे यह चीज कहना चाहता हूँ कि कभी कोई number एक चीज आपको मैंने बताए थी कि हर एक number को उसके prime factors के power के terms में लिखा जा सकता है मतलब कि मैं 6 को लिख सकता हूँ 2 की power 1 into 3 की power 1 यह लिख सकता हूँ आप लोग जानते हैं मैं आपसे यह formula आपको देना चाहता हूँ कि कभी भी हमारे पास कोई एक number आए n और इसको मैं represent कर सकता हूँ a की power m into b की power n into c की power o into d की power mnop यह अगर मैं किसी को भी लिख सकता हूँ इस तरह से such that a, b, c, d are prime factors of the number then जो sum of factors होगा sum of factors will be equal to कुछ नहीं करूँगा मैं इसको लिखना सुरू करूँगा ए की power 0 plus a की power 1 plus a की power 2 तब तक लिखता चला ज available जब तक मैं a की power m तक ना आ जाऊ करें इसी तरीके से इसको मैं तब तक लिखता चला जाऊँगा जब तक बी की पावर एन पे ना आ जाओं ठीक है यह भी मैं explain करूंगा आपको यह बहुत important concept है क्योंकि sum and number of factors में हालत खराब हो जाते लोगों की निकालने के तो बेटर हैं formula से करने simple formula पूट करोगा answer आ जाएगा तो यह sum of factors होगा यह सब के लिए आप लिखते जाएंगे सी के पावर जीरो प्लसी की पावर तब तक जब तक जीरो ना आज है मतलब यह वाला ओ ना आज है और number of factors मेरे से पूछेगा कि number of factors जब मेरे से पूछेगा तो मैं क्या करूंगा सीधे बोलूंगा number of factors is equal to m plus one and plus one मतलब इनकी पावर में plus one कलते चले जाओ multiply कर दो o plus one dot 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 अगर मैं इसी formula को यहाँ पर वो कलता हूं मतलब apply कलता हूं तो मेरे को अगर sum check करना होता suppose करो मेरे को अगर sum check करना होता तो मैं क्या लिख सकता था यहाँ पर two key power zero plus two key power one यही तो मैंने बोल आप से हैं इन्टू three key power zero plus three key power one is equal to one plus two and one plus three तो three गुड़े चार बारा आ गया जो की बराबर है ठीक है एंड अगर मैं बोलूंगा कि number of factors क्या होंगे number of factors क्या होंगे number of factors मैं यह बोल दूंगा कि it will be one plus one and plus one one plus one and plus one equal to two into two equal to four यह हमेशा सत्य होगा इस फॉर्मूले को याद कर लीजिए important है कभी ऐसा सवाल आए कि number of factors and sum of factors तो आपको simply यह करना है कि आपको उन उसको प्राइम factors के terms में डालना है उसके power को देख लेना है उसके बाद इस तरीके से कर लेना है sum and number निकल के आ जाएगा तो मैंने अब 240 का सपोज मेरे को करना है तो मैं क्या करूंगा 240 को मैं देखूं कि मैं क्या लिख सकता हूं तो इसको मैं 240 को लिख सकता हूं मैं 16 से अगर में को दिख रहा है ठीक है तो मेरे से अगर पूछेगा इसका sum of factors अगर मेरे से इसका sum of factors पूछेगा तो sum of factors मैं क्या बोलूंगा 2 की power 0 plus 2 की power 1 plus 2 की power 2 plus 2 की power 3 plus 2 की power 4 तब तक लिखूंगा जब तक यहां तक ना पहुच जाओं और 3 उसके बाद लिखूंगा 3 की power 0 plus 3 की power 1 और उसके बाद 5 की power 0 plus 5 की power 1 यह sum हो जाएगा और अगर मेरे से पूछेगा कि दब number of factors मेरे से पूछ लिया number of factors तो मैं क्या लिख के सकता हूं यह sum of factors है यह number of factors मैं लिख सकता हूं 4 plus 1 1 plus 1 1 plus 1 यह निकल क्या 5, 2,10, 2,20 total factors इसके कितने होंगे 20 ही होंगे ठीक है यह देखो मैंने आपको बताते हैं इसमें गलती से भी confuse मत करना लाइक फॉर एक चीज़ और ले लो लाइक अगर चालिस दिया हुआ है और आपको चालिस को आपको पता है आप लिख सकते हो एट फाइट फाइट फॉर्टी तो टू क्यूब इन्टू फाइब आपको नंबर फैक्टरस होगा कि चक्र में नहीं पढ़ना सम आप फैक्टरस होगा तो सीधे सम निकालो इकोल टू टू की पावर जीरो प्लस टू की स्क्वार प्लस टू क्यूब और यह निकाल दोगे 5 की पहुर 0 प्लस 5 की पहुर 1 और नमबर यह जो भी calculation निकल के आएगी अब देख लो यह निकल के आ जाएगा 8 4 2 1 1 प्लस 2 प्लस 4 प्लस 8 यह आगा 8 4 12 13 14 15 15 this is 15 and this is 5 की पाव 1 यह 6 तो the sum of factors is 90 and the number of factors it is as I told you already the number of factors is equal to 3 plus 1 that is 4 into 1 plus 1 overall it is 8 so sum of factors is 90 and the number of factors is 8 ठीक है इसमें confused बिल्कुल ना हूँ अब अगर suppose पूछ दिया मेरे से यहां पे कि what is the sum of even factors even factors का sum क्या होगा एक situation ऐसी आ सकती है 240 के कई factors होंगे उसमें कुछ even भी होंगे कुछ odd भी होंगे अच्छा मेरे को चीज पता है कि odd और even को मैं जब multiply करता हूं तो मेरे पास क्या आता है निकल के यू नो देस वेन odd into even is multiplied then we get the even number मतलब 3 into 2 is equal to 6 यह तो मेरे को पता है इस इसी से factors निकल ले हैं ठीक है तो मैं क्या करूंगा जब मेरे से यह पूल बोल देगा कि what is the sum of even factors तो मैं सीधे क्या करूंगा 2 की power 0 को भूल जाओंगा मेरे से पूछेगा what is the sum of sum of even factors what is the sum of even factors तो what I will do मैं 2 की power 0 को भूल जाओंगा और बचा हुआ जो है as to that लिख दोंगा मेरा जवाब निकल के आ जाएगा ठीक है इससे एक बात देख लीजे बिलकुल कन्फ्यूज ना हूँ तो बेसिकली मैं कर क्या रहा हूं यहां पर क्यों मैंने टू की पावर 0 जो एलिमिनेट किया मैं आपको बताता हूं समझिएगा इसी इसको अगर आप इसको समझ लेंगे तो आपको यह बहुत जादे याद नहीं रखना पड़ेगा एक एक सिंगल फर्मूले याद करके आप कर पाओ गया कि रुख जाईए देखो देखो यह जो भी है यह तो इसके वह से अबमिश्क लिए जो भी इधर वाले फैक्टर हैं ये सारे ओ पैक्टर साथinois दिख रहे हैं मुझे मुझे लेकिन अब इसको यह मत कर लेना कि इसका sum even है उससे मेरे को मतलब नहीं है क्योंकि सब आपस में multiply हो रहे हैं तो यह एड होके नहीं हो रहे हैं वह multiply होते इधर से उधर होते चले जा रहे है basically समझना यह है कि यह एक odd था और यगली नहीं था यह बेसिकली टू से डिविजिबल नहीं था वेट ए सेकंड यह नमबर टू से डिविजिबल नहीं था टू की पावल जीरो ठीक है तो यह मेरे को जो फैक्टर देता वो तो ओड वाला देता तो इसलिए मैंने सको हटा दिया और मैंने बचा हुआ रख बच्चा वह चीज रख लिया बाकी सब कुछ वैसे किया तो अगर में से नंबर फैक्टर भी पूछेगा ना तो मैं यहां पर यह प्लस वन नहीं करूंगा तो मैं अगर खाली इवन पूछा है ठीक है मेरे से अगर इवन के लिए पूछ लेगा किसी भी नंबर का तो मैं क्य सब्सक्राइब को दस फॉर्मूले याद नहीं रखने उसके बाद क्या करूंगा मैं केवल इतना लेकर चलूंगा और मैं बोलूंगा यह होगा इवन के लिए और नंबर आफ फेक्टेस पूछेगा तो मैं क्या करूंगा यह टू की पावर इसमें जीरो हटा दूंगा तो इसके बाद मतलब यह कर दूंगा अभी मैं आपको एक एक जामपल लेकर बता देता हूं आपको ज्यादा अच्छा से समझ मेंगा तू की पावर टू तो मेरे को अगर सम ओफ इवन फैक्टर लिखना था तो मैंने बोला मैं टू की पावर जीरो ड्रॉप करूंगा तो मैं इसको लिखना शरू करूंगा टू की पावर वन प्लस टू की पावर टू प्लस टू की पावर थ्री प्लस टू की पावर फॉर बाकी सब के साथ मैं वैसे ही रखोंगा थीक है और मेरे से पूछ दिया number of even factors मेरे से पूछ दिया number of even factors तो मैं क्या करूंगा मैं सीधे लिखूंगा यह अब अगर मेरे से sum of odd factors पूछ लिया ही का sum of odd factors तो जो मैंने हटाया मैं उसको ले आऊंगा टू की पॉछ जीरो और यह बागी हटा दूंगा बागी सब वैसे लिख दूंगा अब मेरे से पूछ देगा number of even factors तो number of even factors क्या करूंगा मैं टू की पॉछ जीरो यह एक number था यह से one बचावा one plus one one plus one simple है इसता से यह हो जाएगा यह सौरी यह even नहीं होगा यह odd होगा ठीक है तो यह किसी भी number के लिए applicable होगा इसको जितना मैं मैं आपको questions दे दूँगा आपको यह बात पता है बहुत अच्छे से सीएसी टॉपर अग्याट कॉम पे आप register कर सकते हैं प्रैक्टिस कर सकते हैं प्रिलिम्स के लिए test series चल लई है इसमें मैं जैसे जैसे होगा इन कॉस्ट बहुत ही minimal रखी गई जस्ट टू थोजन रूपीज और यह पूरा वैलिड होगा तिल दप्रिलिम्स 2024 तो बहुत ही रिजनेबल कॉस्ट रखी गई है तो आप इस पर अगर चाहें तो रिश्टर कर सकते हैं एंड अड्मिस्ट के लिए आप वाट्सेप कर सकते हैं 9310161970 और टेलिग्राम पर भी मैसेज कर सकते हैं यूपीज सी एम टॉपर यूपीज सी एम टॉपर तो अगर आपको लगता है कि आपको एक्स्टर टेस्ट की जरुवत है और प्रैक्टिस में रहना है तो आप यहां पर यह जाके कर सकते हैं जैसे जैसे एक्लासेज रन करेंगी यह लागते बागे बढ़ते हैं अब देखिए इसके बाद तो यह चीज है इसमें आपको बिल्कुल नहीं कन्फ्यूज होना है गलती से भी कन्फ्यूज नहीं अगर आपको नहीं समझ में आगा तो बाद में आप इसको प्रैक्टिस हो जाएगी तो आप इसमें देख लेना कि जो भी चीज़ें हैं कन्फ्यूजन हो तो और अचैश करना आप को जितना स्यद्य सी बात है जORA क्रोगः आप उतना ज्यादां चाशंब आप्यूर्च सोन् इलतिक्द करोंगी कन्त सब्सक्ट करों कि सपोज है let you have a question 2 की पावर 39 अपॉन 3 मेरे को remainder बताना है question मेरे से बोला 2 की पावर 39 by 3 यह बहुत असान सवाल है मैं तो इसका सीधा सा तरीका मैंने आपको बताया था अगर कभी भी हो तो 2 by 3 देख लिजे remainder क्या देगा आपको पता है यह देगा negative remainder that is minus 1 ठीक है तो यह minus 1 देगा तो मैं इसको लिख के सकता हूँ minus 1 की पावर 39 by 3 अब मेरे को इतना पता है minus 1 की पावर 39 it will be minus 1 तो मेरा जो remainder निकल के आएगा वो होगा minus 1 लेकिन मैं remainder negative में नहीं लिखता हूँ इसलिए मैं इसमें लिखूँँगा minus 1 में divisor add करूँगा minus 1 plus 3 is equal to 4 लिख दूँगा ठीक अब आगे बढ़ते हैं एक और जैसे सवाल है बहुत easy सवाल है like 2 की पावर 52 है upon 7 2 की पावर 52 है upon 7 तो मैं इसको क्या कल सकता हूँ तो मुझे पता है 2 की मैंने बोला था कि हमें कोशिश करने किसका पेर बनाने का वन का पेर बनाने की तो मेरे को पता है 2 2 जा 4 2 4 जा 8 7 जो 7 के आसपास है तो मैं इसको लिख सकता हूँ 2 की पावर 3 इंटू 17 प्लस 1 17 थी जा 51 प्लस 1 तो मैं इसको लिख सकता हूँ 2 पावर 3 17 प्लस 1 ठीक है अपाउन 7 कलते रहिएगा अब मैं इसको लिख सकता हूँ 8 की पावर 17 प्लस 1 अपाउन 7 अब मेरे को पता है कि ये इसके साथ तो रिमेंडर 1 देता है तो मैं क्या करूँँगा कि यहाँ पे 1 की पावर 17 भी 1 ही होगा तो मैं बोल दूँगा यहाँ पे रिमेंडर आएगा 1 और यह बचा हुआ रिमेंडर 1 अपाउन 7 विच इक्वार टो रिमेंडर 2 सिंपल है जितना प्रैक्टिस करेंगे उतना यह चीज़े आपको समझ में आती जाएंगे असान होते जाएंगे तो आप कई सारे भी कुशन करते हैं एक और कुशन सपोज मेरे पास आता है लेट से टू की पावर मैं ले लेता हूँ लेट से 79 टू की पावर 79 और मेरे को इसको डिवाइड करना है 19 से ठीक है एक तरीका यह था कि मैं यह कर सकता हूँ अब देखो यहां पर मेरे कोई चीज देख रही है कि टू की पावर 70 रहना है अब मैं क्या करूँ 19 के असपास ले जाने के कोशिश करता हूँ ठीक है 19 के असपास ले जाओंगा तो मैं यह लिख कर सकता हूँ टू की पावर 4 इंटू लेट से टू की पावर 4 इंटू 19 फोर साथ 76 19 प्लस 3 अपन 19 यह आ जाएगा टू की पावर 4 मतलब यह हो गया तो टू आप पोड़ इस एट इस इस शिक्स्टीन की पावर 19 इंटू 2 क्यूब अपन 19 यह हो गया यह रिमेंडल देगा मैनस 3 मैनस 3 की पावर 19 इंटू 2 क्यूब अपन 19 इसके बाद फिर इसको हम और सिंप्लिफाई करेंगे लेकिन अब समस्या यह है कि कैलकुलेशन बरती चली जारी बट हमने रिमेंडल लगातने के लिए हमने इतना टिपिकल कैलकुलेशन एवाइड करना था तो हम क्या सोचे कुछ और कुछ और तरीका सोचते हैं तो कुछ और तरीका मैं क्या सोच सकता हूं मेरे को दिख रहा है कि यह नंबर प्राइम है अगर ए और बी को प्राइम है और पी प्राइम है उसको एप्लाई करने के कोशिश करते हैं तो मैं इसको लिख सकता हूं इसको मैं लिख सकता हूं टू की पावर इसको मैं क्या लिख सकता हूं टू की पावर अब मेरे को पी मानस वन लिख नहीं थी तो एटीन लिखना था 2 की पावर 18 ठीक है अब 18 फोजा 72 18 फोजा 72 प्लस 7 अपॉन 19 ठीक है इसको मैं क्या लिक के सकता हूँ अब ये मेरे को दिख रहा है 2 की पावर 18 4 प्लस 2 की पावर 7 अपॉन 19 अब मेरे को पता है कि ये चीज तो रिमेंडर वन देगा पावर 4 कुछ भी कल दो कोई फ़र्क नहीं पड़ता तो यहां से निकल के आएगा 1 प्लस 2 की पावर 7 अपॉन 19 ठीक अब 2 की पावर 7 कितना होता है यह प्लस नहीं हो गया यार यह इंटू था यह मुटिप्लिकेशन था तो यह मुटिप्लिकेशन था इसे रहों को यह मिटा दे भी देते हैं बढ़िया नहीं लग रहा मजा नहीं आ रहा है छोटू सा चलो ठीक है यह इंटू था अब यह टू की पावर 7 कितना दा टू टू जा फोर टू जा एट टू जा शिस्टीन टू जा थर्टी टू टू जा शिस्टी फोर टू-टू-जा-फोर, एट, शिस्टीन, थिट्टीटू, शिस्टी-फोर, वन टू-एट, तो यह आगया, वन टू-एट, बाइ-19, अब यहां पर रिमेंडर निकालना, असान हो जाएगा, आपको पता है, वन ट्विंटी-एट को नैंटीन से डिवाइट करेंगे, तो क्या थी तो यह थोड़ा से आपको व्याद होना चाहिए तो रिमेंडर आ जाएगा फोर यहां पर इमेंडर आ जाएगा फोर्म तो यह से लगढ़ में लेकिन आपको मेथट कॉन सा यूज करना यह आपको यह हर कुस्ट्टन के साथ decide करना पड़ेगा क्योंकि कोई fix method जरूई नहीं है कि यही method यहाँ पर काम करेगा आप एक दूसरा method लगा सकते हैं कि आपकी calculation easy बना जाए हमारा कोशिस हमेशा यह होना चाहिए कि हमारी जो method है जो भी हम use कर रहे हैं वो method easy बने और easy बनने का simple तरीका यह है कि आपको basically मलब easy बनने का simple तरीका यह है कि आपको हमेशा कोशिस यह करनी है कि आप जिस तरीके से जो भी method यूज करें उससे आपकी calculation असान होते ही चली जाए वो practice से आएगा maths एक ऐसा subject है जो practice मांगनता है और यह तो आपके optional के साथ भी है GS के साथ भी है answer writing के साथ है हर जगा है जिसको जितना प्रेम दोगे वो उतना आपका अपना होता चलेगा mathematics ऐसा ही है जितना प्रेम दोगे mathematics आपके अपने पास आजाएगा तो देखो यहां पर मैं format theorem भी लगा सकता हूं और मुझे देख रहा है कि वन की power में भी चीजे आ रही हैं तो मैं इसको लिख सकता हूं कि टू की power 4 गुडे 96 तक जाएगा 24 गुडे 4 इंटू 2 इंटू 2 क्यूब मतलब 24 चोका 96 प्लस 3 इंटीन तो अपना मुद्दा साथ हो रहा है इंटू 7 बाई 17 तो अब आप इसको लिख सकते हो 16 की power 24 इंटू 2 क्यूब अपन 17 यह आपका रिमेंडर कितना देगा माइनस वन ठीक है तो माइनस वन की power 24 इंट जगीन पॉस्टिव तो इंटू 2 क्यूब अपन 17 नौद रिमेंडर विल भी 2 क्यूब यह आपका रिमेंडर होगा इसको आप फर्मेट थियोरम से भी कर सकते हैं टू की पावर 66 टू की पावर लाइक लेट से हमने देख लिया टू की पावर 99 अपन 17 है तो मैं इसको क्या लेख सकता हूं टू की पावर 16 सिख्जा 96 इंटू 2 की पावर पावर क्यूब अपन 17 और यह मुझे पता है फर्मेट फिर्म से रिमेंडर बन देगा अगेन आपका रिमेंडर हीट आ जाएगा तो चाहें ऐसे कर लो चाहें वैसे कर लो करने से मतलब है आंसर आने से मतलब है मुद्दे की बात है कि आपका आंसर निकलना चाहिए एक पर इसका रिमेंडर बताएं तो मेरे को पता है वहाण इस दनी माम नंबर उपल दिया वाएं और प्राइम नंबर रेटी-टू जो की इन नमबर है दोनों और यह को क्राम हों गए तो यह एक फिर पर फ्रावर्म का है तो यह इसका रिमेंडर आजाएगा सीधे आजाए य करना जाएगा इसलिए आप जितना प्रैक्टिस करेंगे जैसा मैं आपको बोलना हूं आप चीजों को असान करते जाएंगे अब इसको मैं इस दूसरे फॉर्म में भी लिख सकता हूं सपोर्ज मैं पास कुर्शन है लाएक कुर्शन चलो बनाते हैं 37 यह हमारा यह जो है प्र कि कर सकता और नाम से कि प्लद हो कि 36 में इसका मुझे पता रिमेंडर वन आएका तो यह बचया टुक्त क्यों कि यहां से जिंके बचेजा गानाट आप प्ट्रेंगे संवा होते जाएंगे इसलिए कभी भी इसierteسरसक्ट का घबाना नहीं है अब सपोज इक इक एक वीशन ह है let's see आपके पास एक question है 7 की power 7 plus 7 की power 77 plus 7 की power 7777 let's say plus 7 की power 77777 और इसको divide कर दिया 8 से और बोलता हो ही आपको remainder बता दो असान है आपको पता है 7 से 8 करते हूं कितना था minus 1 तो यहां पर remainder कितना जाएगा minus one की power 7 यहां पर minus one की power 77 likewise minus one की power 777-1 की power 7777-1 की power 77777-1 की power 7777 तो घुमा फिर आपने मतलब घुमा फिर आएगा माइनस फाइब लेकिन हम रिमेंडर तो इसमें लिखते नहीं है तो हम क्या करेंगे माइनस फाइव प्लस एट क्योंकि हमें पता है निगेटिव रिमेंडर को पॉस्टीव में करने के लिए डिवाइड करना पड़ता है इट इस थ्री तो यह आपका उत्तर है देखो इतने बड़े बड़े कैलकुलेशन्स आपके यूँ चुटकियों में हो रहे हैं बस बेसिक करने आना चाहिए ठीक है एक कुश्चन और ले लेते हैं सपोज हमारे पास एक कुश्चन है 56 ऐसे लिख लो चाहिए ऐसे लिख लो दोनों का मतल ईसके लिखते हो यह से लिखते हैं दूनों का मतलब होता है एक ही होता है और इसका यह मतलब तो है ए मॉनस तो करते कलते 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 वन ठीक है तो यह दिए रख्खा है प्लas 55 factorial plus 54 factorial plus 53 factorial dot dot one factorial upon 56 और मेरे से इसका remainder पूछ रहा है ठीक है तो मैं इस question को देख के घबडाओंगा नहीं अगर इस type का different question आ गया जो सीधे मेरे formula से तो नहीं हो रहा है तो मैं क्या करूंगा 56 का मतलब मुझे पता है seven eights are 56 होता है तो मैं काम करता हूँ मैं seven factor क्योंकि और eight यानि seven factorial तक अगर मेरे को तीन बार even number मिल जाए तो उसमें eight का भी multiplication आ गया तो मैं क्या करता हूँ seven factorial चेक करता हूँ इसकी value क्या होती है और क्या वह 56 से divisible होता है तो seven factorial is equal to seven गुड़े six गुड़े five गुड़े four गुड़े तीन गुड़े two गुड़े एक seven into six into five four three two one and let us divide it by 56 तो 56 I can write as seven eights are I find that this seven is here this seven is here तो इससे यह कट जाएगा अब यह आप eight है तो दो यहाँ चार बचा दो जी सिंपल केलकुलेशन आप ऐसे ही करते हैं दो मतलब seven factorial तो कट रहा है तो मेरे को इतना पता है इसमें अब इधर से seven factorial के बाद में eight factorial करूँगा इसमें eight multiply करूँगा तो भी वो 56 होगा अगर मैं nine factorial करूँगा तो भी वो 56 से डिवाइड होगा क्योंकि 9 factorial का मतलब क्या है 9 into 8 into factorial 7 10 factorial बोलूंगा तो भी 56 से डिवाइड होगा क्योंकि 10 into 9 into 8 into 7 factorial तो इस तरीके से अगर मैं चलूंगा तो मैं क्या पार हो कि मेरे पास बचेगा क्या 6 factorial plus 5 factorial plus 4 factorial plus 3 factorial plus 2 factorial plus 1 factorial upon 56 ठीक है यह मैं निकाल लूंगा और जो remainder आएगा मैं उसका उत्तर दे दूँगा तो यह आप calculation भी मैं आपके लिए छोड़ा इस सिंपल exercise आप कल सकते हैं बहुत कुछ नहीं है इसमें simple है आप अराम से इसको कल सकते हैं एक और question आई यह देखते हैं let's say मेरे पास है 18 factorial 18 factorial प्लस वन ठीक है 18 factorial प्लस वन ओके अपन 19 और मेरे से remainder पूछ दिया अब आपको एक remainder theorem मैंने बताया था आपको याद होगा if p is prime एक theorem बताया था अगर p prime है then p-1 factorial upon p अगर कभी आपको ऐसा मिल जाए तो remainder होगा p-1 याद है कौन से theorem था wilson theorem wilson theorem तो अगर मैं यहाँ पर कलता हूँ 18 factorial by 19 तो मुझे पता है remainder यह क्या देगा मेरे को पी-1 और मेरा पी क्या यहाँ पर पी क्या वैल्यू कितना है 19 ठीक है क्योंकि यहाँ पर पी equal to 19 नहींगा तो पी-1 है तो पी-1 नहीं देगा मतलब मेरे को 18 देगा plus 1 upon 19 लेकिन 18 plus 1 equal to 19 हो गया upon 19 definitely remainder equal to 0 हो जाएगा क्योंकि इस remainder में जो extra था वो वन वो अपने आप एड़ होगा है क्योंकि extra आपके पास दिया हुआ था तो इस तरीके के question है like let's say 12 factorial दिया होता same question upon 13 दिया होता तो यह प्राइम है इसका factorial Wilson theorem के चलते आपका हो जाएगा जो remainder आएगा वो आ जाएगा बारा इसमें प्लस वन एड़ करेंगे ही क्योंकि उपसात में दिया हुआ है यह 13 बन जाएगा थर्टीन रिमेंडर विकर टू जीरो नाओ जस्ट कंसिडर एट की अगर इफ हियर यहां पे बारा फैक्टोरियल प्लस टू दिया होता तो आप क्या करते हैं आप सीधे बोलते से इकोल टू यहां पे रिमेंडर उपर बारा रहा है प्लस टू अपॉन थर्टीन फॉर्टीन वाइट रिमेंडर आएगा वन यहां पे तीन होता यहां पे दो होता बढ़ता चला जाता तो यह बहुत असान है जितनी प्रैक्टिस करोगे यार उतना के लिए चीजे असान नहीं होती चली जाएंगे अगले पर आते हैं सपोज एक कुश्चन है 222 ठीक है पावर 17777 7777 7777 को वन टू त्री फो फञावव सिक्स सेवन एट नाइन यहां टैन एलेवन तेवन ठीन टू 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 की पावर ठाटीन टाइन सेवन प्लस प्लस 555 की पावर 77777 77777 7777 ठीक है 13 टाइमस यहां पर भी 13 टाइमस यहां पर भी ठीक है ठीक है बाइ 7 और इसमें आप से पूछा है कि एक कुछ नहीं हो सकता है कि यह डिविजिबल है कि नहीं दूसरा कुर्शन यह भी हो सकता है इसका रिमेंडर क्या होगा तो आपको एक बात पता है रिमेंडर इकोल टू वोट यू नो वन थिंग की अगर मेरे पास है एकी पावर एन प्लस बी की पावर एन वेर एन इस ओड़ इसका जोडेंडर नहीं आयle बोलना चारा थ ermine इसका एक फैक्टर इस डिविजीबल बाई ज़रूर होगा यह प्लस बी यह मैंने आपको बताया था पिछली क्लास में अगर आपको याद हो तो मैं एक चीज यहां पे देख सकता ह lu कि यहां पर जो भी दिया है इसका एक factor at least 222 और 555 इसको प्लस कर दे तो 777 इसका एक factor जरूर होगा तो मैं इस नंबर को उपर वाले नंबर को इस तासर लिख सकता हूँ तो इस सम्थिंग 777 इन्टू कोई एक नंबर अपॉन सेवन और मेरे को पता है कि अगर यह डिवाइड इससे हो रहा है क्योंकि 777 इस डिविजिबल भाई 7 मुझे सीधा देख रहा है तो अगर यह से डिविजिबल हो रहा है और यह इसका factor है तो जाहिल से बात है यह इसको सब्सक्राइब कुए साथ कॉन सांसरा कोण संफ आप क्रति से ही इसे जितना प्रैक्टिस करेंगा आप उसको अप्लाइड करना सीख जाएंगे और आप हिंगे क् spon reji और को कोई और एक सवाल देख लेते हैं लाइक लेट से 77 77 का पावर है लब सपोर 91 ठीक है अपॉन 13 तेरस हमको डिवाइट करना है हमसे पूछाए रिमेंडर तो क्या लगाना चाहिए सोचिए थोड़ा साब भी सोचिए कौन सा लगायारा फर्मेट थिर्म लगाया विल्सम थिर्म लगाया क्या लगाया तो मेरे को उयक्त चीज याद आ रही है यह चीज दिख रहा है मेरे को इतना पता है 13 सिखजा 78 होता है तो जैसे मुझे अगर मुझे यह दिख रहे हैं ना इसको मैं इस्ता से multiply कर सकता हूँ कि इसके किसी भी multiple में किसी time पर अगर ऐसा हो सकता है कि मेरे को one का difference मिल जाये चाहे plus one चाहे minus one तो मैं मेरा काम असान हो जाएगा तो यहां पर चुकी 13 सिखजा 78 है तो मेरा remainder minus one आ जाएगा पावर 91 अपान 13 और यह negative है तो minus one हो जाएगा और कि minus one की power odd it is minus one upon 13 और मुझे पता है remainder मैं तो इसमें लिखता है नहीं तो minus one plus 13 equal to 12 बहुत असान है तो यह चीजे हैं तो अगर आप एक को एक चीज समझना है आज के लिए हम यहीं पर class end करते हैं आपको यह चीज समझने की जरुवत है कि maths असान है मैं देखो यह असान है आपके सारे कॉंसेप्स में one by one clear कराता चला जाओंगा आप बिल्कुल परेसान ना हो लेकिन आपको भी थोड़ा सा फ़र्स जाना पड़ेगा क्योंकि test जैसे हमारे मेरे साथ जो कई जिन बच्चों ने freely register किया था अब तो खेर वो test paid है बट एक चीज आप समझना कि अगर आप maths के questions को practice करते रहोगे तो वह maths आपकी अपनी होती चली जाएगे इसका एक simple सा यह चीज है तो आप जितनी प्रेक्टिस करेंगे सी सेट आपके लिए उतना असान होता चलाएगा दो जाट तेईस में बहुत सारे बच्चों ने यह गलतियां की थी कि वह प्रेक्टिस नहीं कर रहे थे और प्रेक्टिस नहीं करने के चलते उनका selection नहीं वह तो अगर आप ने भी सोच लिए ना कि भी लास्ट में पढ़े से अराम कर रहा है ना आपने इतने मजबूती के साथ त्यारी कर ली उस राजा की तरह जिसने जो कमजोल था लेकिन फिर भी उसने इतनी मेहनत कि उसने पूरी जान लगा दी और फैनली वह जीत गया तो एक फते हासिल करने का सी सेट के लिए यही एक तरीका है कि आप अप करने के बाद अगर आप यूपेसी ने ऐसा पेपर बना दिया जैसा तो अहलत खराब होने वाली है इसके साथ एक चीज और बदा दो हम नंबर सिस्टम तिन चार क्लासे और होंगे उसके नंबर सिस्टम हम खतम करेंगे रैप अप करेंगे नेक्स्ट क्लास जो होगी उसमे के बाद हम नेक्स्ट क्लास पर चले जाएंगे क्योंकि नंबर सिस्टम बहुत बड़ा टॉपिक है मैंने कोशिस की है कि आपको इस तरह से पढ़ाओ कि आपको चीज समझ में आए और बाकी आपको अगर अच्छा लगाओ तो हमाई चैनल को जरूर सब्सक्राइब यहां पर इस वीडियो से लेटर जो भी अपडेट्स है वह यूपसी प्रिलिम्स विथ निलेज चैनल पर ही आता है तो आप उस पर जरूर सब्सक्राइब कर लेगा वहां पर कई सारी एक्स्ट्रा चीज आपको मिलेंगे कुछ मेट्रियल मिलेंगे यूपसी के लिए पढ प्रॉसे पढ़िये आपको समझ में आगा कि आपको लक्षमी कांथ परनी कैसे बैस्ट बूक आपको पता है यूप एक लिए करेंट ली तो लक्षमी कांथ से कोई किताब है नहीं उसके लग आपको शीचेट टेस्ट देना है तो आप इसमें एडमिशन ले सकते हैं यह व 61970 यह WhatsApp नमबर है इस पर भी आप मैसेज कर सकते हैं नहीं तो टेलिग्राम एड़ी रेट यूपी एससी यूपी एससी एम टॉपर आप इस पर कर सकते हैं और आप एडमिशन के लिए बात कर सकते हैं बहुत ही नॉमिनल फीस पर आपका एडमिशन हो जाएगा आप वह कर सकते क्योंकि अभी तक यह इसमें फ्री रेजिट्रेशन चाहले थे अभी इससे पेट कर दिया गया है और अगर आपको वीडियो बि आपको वीजिए कुमासें